देश के परधान मंत्री आगामी 19 जनवरी को मुंबई महानगरपाली का सीविच ट्रिट्मेंट प्लान्ट और अन्य विकास कामों के उद्गारेन के लिए मुंबई आ रहे हैं अब इस बात को लेकर मुंबई समेट महराष्ट का सियासी पारा गर्म हो चुका है सियासी दलून द्वारा अविस काम का श्री लेने की होड लगती भी नजर आ रही है इन्ही सब के बीच युवासे नानेता और पूर्व कैबिनेट मंत्री आदित ठाके ने बीमसी कमिशनर को एक ख़त भी लिखा है जिसमें उन्होंने मुंबई में हो रहे है विकास कामों के संदर में कई सवाल पूछे है संजेराउत ने महराष्ट में निवेश के मुद्य और परधान मंत्री नरेंद मोदी के मुंबई दोरे पर टिपनी की है उन्होंने कहा कि महराश्च सरकार राज में निवेश लाने के परती जरा भी चन्तित नहीं है संजय राउत ने कहा कि देश के अलग-अलग राज्यों के मुखवंत्री अपने राज में निवेश लाने के लिए दावोस जा रहे हैं दरसल महराष्ट सरकार द्वारा दावोस दोरे की समय सीमा को कम किये जाने की खबर है जिस पर राउट सरकार ने निशाना साधा है संजेर राउट ने कहा कि परधान मंतरी मुंबई आ रहे हैं यह अच्छी बात है उनका सागत होना चाहिए हाला कि इससे ज़्यादा जरूरी महराष्ट में निवेस लाया जाना है परधान मंतरी के मुंबई आने की वज़ह से दावोस दोरे को छोटा किया जा रहा है अच्छा होता कि परधान मंतरी खुद कहते कि इन विकास कामों का उत्खाटन अगली तारी को किया जाएगा लेकिन दावोस दोरे में कोई कमी नहीं होनी चाहिए राउट ने कहा कि पी-म के मुंबई दोरे को आगे बढ़ाया जा सकता है लेकिन दावोस के कारिकरम को आगे पीछे नहीं किया जा सकता राउट ने सिधा रूप लगाया कि परधान मंतरी ननेंदर मोदी का मुंबई आना सिर्फ और सिर्फ मुंबई महानगरपाली का चुनाव के मंदे नजर है संजे राउट ने कहा कि महराष्ट बीजेपी का पहला मकसद राजनिती है राज में निवेश लाना उनके लिए प्राथमिक्ता नहीं है पर परधान मंतरी हमारे अपने हैं मुंबई आते जाते रहेंगे लेकिन अगर एक वार निवेश हाथ से निकल गया तो वह वापस आने वाला नहीं है संजे राउट से जब यह सवाल पुछा गया कि प्रधान मंतरी तकरीवन एक महीने में दूसरी वार महराष्ट में आ रहे हैं आखिर इसकी वज़ा क्या है जिस पर राउट ने कहा कि यह पूरी तरह से राजनीती सिप्रेरित है मुंबई महानगर पालिका के चुनाव आने वाले दिनों में होने है जिसके मंदे नजर बीजेपी द्वारा यह दिखानी की कोशिश है कि यहाँ जो भी किया गया है वह सब हमने ही किया है लेकिन जनता है जो सब जानती है सब्सक्राइब करें और रहें पलपल की खबर से हर पल बाखबर